हाय दोस्तों, आपका स्वागत है टीचर इन बिहार में। आशा करते हैं आप सब ठीक होंगे। चलिए हम लोग आपको पटरी पे लेके आए हैं, मतलब अपना granite पत्थर जो हम आपको पढ़ा रहे थे वो दिखाने के लिए। यही है हमारा granite पत्थर, देखिए ये चीज़, यही हमारा granite पत्थर है, ठीक। Granite पत्थर देखिए इन जनरली इन स्लीपरों के बीच में जो ये हमारा है, जनरली ये स्लीपर कहलाता है। स्लीपर ये फास्टनिंग है और यहाँ पे देखिए फिश प्लेट लगा हुआ है, दो पटरियों, दो रेलवे रेल, रेल के बीच में जो फास्टनिंग ये प्लेट लगा हुआ है उसको फिश प्लेट कहते हैं। आपको इधर से शायद दिख, देखिए जनरली ऐसा रखता है ये प्लेट। इन दोनों देखिए यहाँ गैप है ना, इन, यहाँ पे देखिए यहाँ गैप है, वहाँ पे प्लेट लगा हुआ है फास्टनिंग, ये नट बोल्ट, ये रेल हो गया। जनरली पूरे कॉम्बिनेशन को रेल पटरी कहा जाता है, ठीक। ये देखिए granite पत्थर का स्पेसिफिक ग्रेविटी जो 2.6 था, क्रशिंग स्ट्रेंथ कितना था, तो क्रशिंग स्ट्रेंथ हमारा पचहत्तर से एक सौ चालीस न्यूटन पर, पर एम एम स्क्वायर था। ये देखिए granite पत्थर जो होते हैं वेदरिंग को हाई रेजिस्टेंस करते हैं, मतलब इनके ऊपर वेदरिंग का इफेक्ट बहुत कम होता है, इसलिए इनको जनरली पटरी में उपयोग किया जाता है, क्योंकि देखिए इसके ऊपर पूरा खुला आसमान है, खुला आसमान है तो यहाँ पे granite पत्थर रहेंगे वो वेदरिंग का मतलब इन पे इफेक्ट ज़्यादा होता है तो ये सह नहीं पाते, तुरंत ही टूट के बर्बाद हो जाते हैं। और इनको स्लीपर के बीच में इसलिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि देखिए स्लीपर जनरली होता है हमारे मिट्टी के ऊपर रखे हुए रहते हैं नॉर्मली, तो ट्रेन चलेगा तो वाइब्रेट करने के कारण ये अपनी जगह से हिल जाएगा, इसलिए इनको granite पत्थर जो ऐसे डले हुए रहते हैं उनको बीच में डाल देते हैं। Granite पत्थर जो पटरी पर डले रहते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो उनको Ballast कहा जाता है, वैसे डले रहते हैं। देखिए granite पत्थर जो हमने बताया था कि वो डिफरेंट डिफरेंट कलर में पाए जाते हैं। आपने, आपने देखा अभी पीछे मेरे, अभी पीछे जो हम चल रहे थे जहाँ पे, वहाँ पे पिंक कलर भी उपलब्ध था। इधर देखिए ये ग्रे कलर यहाँ पे है, ग्रे कलर यहाँ पे है, उधर देखिए पिंक कलर आप वहाँ पे होप सो देख पा रहे होंगे। पिंक कलर देखिए यहाँ पे पूरा जो granite है वो पिंक कलर का है, इधर पिंक कलर का है क्योंकि ये नया नया कट के अभी बना है पटरी। और इधर देखिए यहाँ पे ग्रे कलर का है, ग्रे कलर का हल्का रेडिश, रेडिश कलर का जो हमने आपको पढ़ाया था, grey green, grey green, blue pink and black. ये देखिए हमारा ग्रे और ब्लैक कलर भी बोल सकते हैं नॉर्मली, वहाँ पे पिंक कलर है। हमको जाना है इस तरफ है, उस तरफ नहीं जाना है। तो देख हमने आपको जैसे जैसे बताया था आपको, देखिए granite पत्थर के बारे में हम आपको आज बताए हैं, फिर धीरे धीरे जो अभी आगे आने वाले पत्थर हैं उनके बारे में भी धीरे धीरे हो सकता है आपके पास वीडियो हम जल्द से जल्द लाने की कोशिश करेंगे। तब तक हमारे चैनल पर सभी वीडियोस को देखते रहें, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, अच्छा वीडियो पसंद आ रही है तो कॉमेंट करें और हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और उनको भी सब्सक्राइब करवाइए। Thank you, keep watch Teachworldinbihar. आपको देखिए आज granite पत्थर के बारे में बहुत कुछ बता दिए हैं, ठीक। चलिए तब तक आपको granite पत्थर का भी दर्शन कराया। देखिए हल्का हल्का दूस, आ, दूसरा कलर में आने लगा कि नहीं, यहाँ पे वाइट इस कलर में हल्का सा चलिए हमारे चैनल को देखते रहिए, ग्रे कलर का पूरा देखिए यहाँ पे हमारे चैनल को देखते रहिएगा। Thank you के Bihar.